हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। आज के इस वीडियो में हिंदी के काफ़ी महत्वपूर्ण सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न बताएंगे। ये जो सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न है ये आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और इस सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न में से बहुत सारे प्रश्न आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में आने वाले हैं। तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा। और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल आइकन आता है तो बेल आइकन को दबा के ऑल पे कर लीजिएगा ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तो आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। तो पहला नंबर प्रश्न है कि मीनाक्षी मंदिर कहाँ स्थित है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि मीनाक्षी मंदिर कहाँ स्थित है। तो मीनाक्षी मंदिर तमिलनाडु में स्थित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि काशी किसकी पाठशाला है। यहाँ पे आपको बताना है कि काशी किसकी पाठशाला है। तो काशी संस्कृति की पाठशाला है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है कि ननकाना साहब का संबंध किससे है। यहाँ पे आपको बताना है कि ननकाना साहब का संबंध किससे है। तो गुरु नानक से है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि लौट कर आऊँगा फिर पाठ कौन सी विधा है। यहाँ पे आपको बताना है कि लौट कर आऊँगा फिर पाठ कौन सी विधा है। तो ये कविता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पाँच नंबर। पाँच नंबर प्रश्न है कि मैक्स मूलर कहाँ के विद्वान थे। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि मैक्स मूलर कहाँ के विद्वान थे। तो ये जर्मनी के विद्वान थे, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छः नंबर। छः नंबर प्रश्न है कि कान भरना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि कान भरना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा। तो निंदा करना होगा, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। हिंदी के काफ़ी महत्वपूर्ण सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न बताएंगे और ये जो सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न है ये आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा।
और अभी तक आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है सतासी नवासी तीस तिहत्तर जीरो चार। इस पे आपको बोलना है कि सर हमें ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है कि सेन साहब की कितनी लड़कियां थी। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि सेन साहब की कितनी लड़कियां थीं, तो सेन साहब की पांच लड़कियां थी, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न है कि रोन नदी कहाँ स्थित है। यहाँ पे आपको बताना है कि रोन नदी कहाँ स्थित है, तो रोन नदी फ्रांस में स्थित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। नौ नंबर प्रश्न है कि संतु किसके कारण से कांप रहा था। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि संतु किसके कारण से कांप रहा था, तो ठंड के कारण से कांप रहा था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर। दस नंबर प्रश्न है कि टॉलस्टॉय कौन थे। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि टॉलस्टॉय कौन थे, तो टॉलस्टॉय एक रूसी लेखक थे, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न है ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि तीन बेटे की माँ कौन थी। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि तीन बेटे की माँ कौन थी, तो सीता थी, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न है कि घनानंद ने किस मार्ग को अत्यंत सीधा व सरल कहा है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि घनानंद ने किस मार्ग को अत्यंत सीधा व सरल कहा है, तो प्रेम मार्ग को कहा है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि कवि के अनुसार जनतंत्र के देवता कौन है। यहाँ पे आपको बताना है कि कवि के अनुसार जनतंत्र के देवता कौन है, तो किसान मजदूर हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर। चौदह नंबर प्रश्न है कि कुमार गंधर्व क्या है। यहाँ पे आपको बताना है कि कुमार गंधर्व क्या है, तो शास्त्रीय गायक है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर।
पंद्रह नंबर प्रश्न है कि गुरु कृपा की महत्ता का वर्णन किसने किया है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि गुरु कृपा की महत्ता का वर्णन किसने किया है, तो गुरु नानक जी ने किया है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न है कि एक वृक्ष की हत्या किस काव्य संग्रह से संकलित है? यहाँ पे आपको बताना है कि एक वृक्ष की हत्या किस काव्य संग्रह से संकलित है, तो इन्हीं दिनों से संकलित है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न है कि मंगू को लोग कहाँ भर्ती करने की सलाह दिए? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि मंगू को लोग कहाँ भर्ती करने की सलाह दिए, तो अस्पताल में भर्ती करने की सलाह दिए। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर। अठारह नंबर प्रश्न है कि अशोक वाजपेयी लाल शतरुज में कितने दिनों तक रहे? यहाँ पे आपको बताना है कि अशोक वाजपेयी लाल शतरुज में कितने दिनों तक रहे, तो 19 दिनों तक रहे, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर प्रश्न है कि मुंडा किस देश की जाति है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि मुंडा किस देश की जाति है, तो ये भारत की जाति है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न है कि रसखान दिल्ली के बाद कहाँ चले गए? यहाँ पे आपको बताना है कि रसखान दिल्ली के बाद कहाँ चले गए, तो ब्रजभूमि चले गए, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इक्कीस नंबर। इक्कीस नंबर प्रश्न है कि उर्वशी किनकी कृति है? यहाँ पे आपको बताना है कि उर्वशी किनकी कृति है, तो उर्वशी दिनकर जी की कृति है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बाईस नंबर। बाईस नंबर प्रश्न है कि बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर का जन्म कहाँ हुआ था? यहाँ पे आपको बताना है कि बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर का जन्म कहाँ हुआ था, तो मध्य प्रदेश में हुआ था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेईस नंबर। तेईस नंबर प्रश्न है कि अहिंसा दिवस किस दिन को मनाया जाता है? यहाँ पे आपको बताना है कि अहिंसा दिवस किस दिन को मनाया जाता है, तो दो अक्टूबर को मनाया जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौबीस नंबर।
चौबीस नंबर प्रश्न है कि झोपड़ी और महल के लड़ाई में अक्सर कौन जीतता है? यहाँ पे आपको बताना है कि झोपड़ी और महल के लड़ाई में अक्सर कौन जीतता है, तो महल वाले जीतते हैं। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पच्चीस नंबर। पच्चीस नंबर प्रश्न है कि नाखून किसका प्रतीक है? यहाँ पे आपको बताना है कि नाखून किसका प्रतीक है। तो जो नाखून है ये पशुता का प्रतीक है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छब्बीस नंबर। छब्बीस नंबर प्रश्न है कि किशोर से मार खाने के बाद बहादुर, तो यहाँ पे आपको बताना है कि किशोर से मार खाने के बाद बहादुर तो चुपचाप कोने में खड़े हो जाता था। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्ताईस नंबर। सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि बहादुर का पूरा नाम क्या था? यहाँ पे आपको बताना है कि बहादुर का पूरा नाम क्या था, तो दिल बहादुर था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अट्ठाईस नंबर। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है कि जापान पर परमाणु बम गिराया गया। यहाँ पे आपको बताना है कि जापान पर परमाणु बम किसने गिराया, तो अमेरिका ने गिराया, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनतीस नंबर। उनतीस नंबर प्रश्न है कि ढहते विश्वास कहानी के केंद्र में है। यहाँ पे आपको बताना है कि ढहते विश्वास कहानी के केंद्र में क्या है, तो बाढ़ की समस्या है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीस नंबर। तीस नंबर प्रश्न है कि दूसरों के इशारे पर भटकने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं? यहाँ पे आपको बताना है कि दूसरों के इशारे पर भटकने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं, तो मूढ़ लोग कहते हैं। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। हिंदी के काफ़ी महत्वपूर्ण सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न बताएंगे और इस सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न में से बहुत सारे प्रश्न आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में आने वाले हैं, तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा और वीडियो को अभी तक आप लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इकतीस नंबर। इकतीस नंबर प्रश्न है कि बहादुर कहाँ के रहने वाला था? यहाँ पे आपको बताना है कि बहादुर कहाँ का रहने वाला था, तो जो बहादुर था ये नेपाल का रहने वाला था। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बत्तीस नंबर। बत्तीस नंबर प्रश्न है कि नागरी लिपि के आरंभिक लेख कहाँ से मिलते हैं? यहाँ पे आपको बताना है कि नागरी लिपि के आरंभिक लेख कहाँ से मिलते हैं, तो दक्षिण भारत से मिलते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तैंतीस नंबर।
तैंतीस नंबर प्रश्न है कि जारशाही कहाँ थी? यहाँ पे आपको बताना है कि जारशाही कहाँ थी, तो जारशाही रूस में थी, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौंतीस नंबर। चौंतीस नंबर प्रश्न है कि पंडित बिरजू महाराज का जन्म कहाँ हुआ था? यहाँ पे आपको बताना है कि पंडित बिरजू महाराज का जन्म कहाँ हुआ था, तो लखनऊ में हुआ था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पैंतीस नंबर। पैंतीस नंबर प्रश्न है कि पंडित बिरजू महाराज कितने साल के थे तो उनके पिता का देहांत हो गया। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि पंडित बिरजू महाराज कितने साल के थे तो उनके पिता का देहांत हो गया, तो साढ़े नौ साल के थे तो उनके पिता का देहांत हो गया। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छत्तीस नंबर। छत्तीस नंबर प्रश्न है कि बिस्मिल्लाह खां और शहनाई के साथ किस मुस्लिम पर्व का नाम जुड़ा है? यहाँ पे आपको बताना है कि बिस्मिल्लाह खां और शहनाई के साथ किस मुस्लिम पर्व का नाम जुड़ा हुआ है, तो मुहर्रम का नाम जुड़ा हुआ है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सैंतीस नंबर। सैंतीस नंबर प्रश्न है कि लाल शतरुज क्या था? यहाँ पे आपको बताना है कि लाल शतरुज क्या था, तो लाल शतरुज एक ईसाई मठ था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अड़तीस नंबर। अड़तीस नंबर प्रश्न है कि लेखक अपने पिता से क्या मांगना चाहता था? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि लेखक अपने पिता से क्या मांगना चाहता था, तो मछली मांगना चाहता था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनतालीस नंबर। उनतालीस नंबर प्रश्न है कि सत्य के साथ मेरा प्रयोग किसकी रचना है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि सत्य के साथ मेरा प्रयोग किसकी रचना है, तो महात्मा गांधी जी की रचना है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चालीस नंबर। चालीस नंबर प्रश्न है कि गांधी जी के जन्म दिवस को किस रूप में मनाया जाता है? यहाँ पे आपको बताना है कि गांधी जी के जन्म दिवस को किस रूप में मनाया जाता है, तो अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है इकतालीस नंबर। इकतालीस नंबर प्रश्न है कि एक वृक्ष की हत्या में कवि किसे बचाने की बात करता है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि एक वृक्ष की हत्या में कवि किसे बचाने की बात करता है, तो घर को बचाने की बात करता है, शहर को बचाने की बात करता है, देश को बचाने की बात करता है, यानी इनमें से सभी को बचाने की बात करता है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बयालीस नंबर।
बयालीस नंबर प्रश्न है कि किस नदी के बांध के नीचे लक्ष्मी का घर था? यहाँ पे आपको बताना है कि किस नदी के बांध के नीचे लक्ष्मी का घर था। तो देवी नदी के बांध के नीचे लक्ष्मी का घर था। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, तिरालीस नंबर। तिरालीस नंबर प्रश्न है कि लौट कर आऊंगा फिर कविता में कवि कहाँ लौटने की बात करता है? यहाँ पे आपको बताना है कि लौट कर आऊंगा फिर कविता में कवि कहाँ लौटने की बात करता है। तो बंगाल में लौटने की बात करता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, चौवालीस नंबर। चौवालीस नंबर प्रश्न है कि मंगम्मा की अपनी बहू से किसको लेकर विवाद था? यहाँ पे आपको बताना है कि मंगम्मा को अपनी बहू से किसको लेकर विवाद था। तो पोते को लेकर विवाद था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, पैंतालीस नंबर। पैंतालीस नंबर प्रश्न है कि कौन लालची और लंपट किस्म का आदमी था? यहाँ पे आपको बताना है कि कौन लालची और लंपट किस्म का आदमी था। तो जो रंगप्पा था ये लालची और लंपट किस्म का आदमी था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, छियालीस नंबर। छियालीस नंबर प्रश्न है कि श्रम विभाजन और जाति प्रथा के लेखक कौन है? यहाँ पे आपको बताना है कि श्रम विभाजन और जाति प्रथा के लेखक कौन है। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं, इन्हें आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, सैंतालीस नंबर। सैंतालीस नंबर प्रश्न है कि प का उच्चारण स्थान क्या है? यहाँ पे आपको बताना है कि प का उच्चारण स्थान क्या है। तो प का उच्चारण स्थान ओठ है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, अड़तालीस नंबर। अड़तालीस नंबर प्रश्न है कि सूरदास शब्द में कौन सी संज्ञा है? तो सूरदास क्या है? नाम है। तो नाम किस में आता है? व्यक्तिवाचक संज्ञा में आता है। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, उनचास नंबर। उनचास नंबर प्रश्न है कि रोन नदी कहाँ स्थित है? यहाँ पे आपको बताना है कि रोन नदी कहाँ स्थित है। तो रोन नदी फ्रांस में स्थित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, पचास नंबर। पचास नंबर प्रश्न है कि भीमराव अंबेडकर अपना प्रेरणा स्रोत किसे मानते थे? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि भीमराव अंबेडकर अपना प्रेरणा स्रोत किसे मानते थे? तो भगवान बुद्ध को मानते थे, कबीर दास को मानते थे, ज्योतिबा फूले को मानते थे, यानी इनमें से सभी को मानते थे। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। हिंदी के काफ़ी महत्वपूर्ण सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न बताएंगे।
और इस सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न में से बहुत सारे प्रश्न आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में आने वाला है, तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इक्यावन नंबर। इक्यावन नंबर प्रश्न है कि निर्लज अपराधी किसे कहा गया है। यहाँ पे आपको बताना है कि निर्लज अपराधी किसे कहा गया है, तो नाखून को कहा गया है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बावन नंबर। बावन नंबर प्रश्न है कि भारत में जाति प्रथा का मुख्य कारण क्या है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में जाति प्रथा का मुख्य कारण क्या है, तो बेरोजगारी है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तिरपन नंबर। तिरपन नंबर प्रश्न है कि सच्चा भारत कहाँ बसता है। यहाँ पे आपको बताना है कि सच्चा भारत कहाँ बसता है, तो सच्चा भारत गांव में बसता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौवन नंबर। चौवन नंबर प्रश्न है कि अंबेडकर के अनुसार भाईचारे का वास्तविक रूप है। यहाँ पे आपको बताना है कि अंबेडकर के अनुसार भाईचारे का वास्तविक रूप क्या है, तो दूध पानी के मिश्रण की तरह है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पचपन नंबर। पचपन नंबर प्रश्न है कि किस देश के लोग बड़े बड़े नख पसंद करते थे। यहाँ पे आपको बताना है कि किस देश के लोग बड़े बड़े नख पसंद करते थे, तो गौड़ देश के लोग बड़े बड़े नख पसंद करते थे। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छप्पन नंबर। छप्पन नंबर प्रश्न है कि प्राचीन मानव का प्रमुख अस्त्र शस्त्र था, तो यहाँ पे आपको बताना है कि प्राचीन मानव का प्रमुख अस्त्र शस्त्र था, तो नाखून था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न संतावन नंबर। संतावन नंबर प्रश्न है कि लेखक शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा। यहाँ पे आपको बताना है कि लेखक शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा, तो लेखिका होगा, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अंठावन नंबर। अंठावन नंबर प्रश्न है कि दारिस क्या है। यहाँ पे आपको बताना है कि दारिस क्या है, तो दारिस सोने के सिक्के हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनसठ नंबर। उनसठ नंबर प्रश्न है कि मैक्स मूलर के अनुसार सर्वाधिक संपदा और प्राकृतिक सौंदर्य से परिपूर्ण कौन सा देश है। यहाँ पे आपको बताना है कि मैक्स मूलर के अनुसार सर्वाधिक संपदा और प्राकृतिक सौंदर्य से परिपूर्ण कौन सा देश है, तो अपना देश भारत है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न साठ नंबर। साठ नंबर प्रश्न है कि पिताजी किससे नाराज थे। यहाँ पे आपको बताना है कि पिताजी किससे नाराज थे, तो जो पिताजी थे।
ये दीदी से नाराज थे, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इकसठ नंबर। इकसठ नंबर प्रश्न है कि हिरोशिमा कहाँ स्थित है। यहाँ पे आपको बताना है कि हिरोशिमा कहाँ स्थित है, तो हिरोशिमा जापान में स्थित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बासठ नंबर। बासठ नंबर प्रश्न है कि गिरधरलाल सेन साहब की फैक्ट्री में क्या था। यहाँ पे आपको बताना है कि गिरधरलाल सेन साहब की फैक्ट्री में क्या था, तो किरानी था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तिरसठ नंबर। तिरसठ नंबर प्रश्न है कि विशाल भारत में किस चीज़ का खान है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि विशाल भारत में किस चीज़ का खान है, तो कोयले का खान है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौंसठ नंबर। चौंसठ नंबर प्रश्न है कि मदन किसका बेटा है। यहाँ पे आपको बताना है कि मदन किसका बेटा है, तो जो मदन है ये गिरधर लाल का बेटा है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पैंसठ नंबर। पैंसठ नंबर प्रश्न है कि सेन साहब अपने बेटा खोखा को क्या बनाना चाहते थे। यहाँ पे आपको बताना है कि सेन साहब अपने बेटे खोखा को क्या बनाना चाहते थे, तो इंजीनियर बनाना चाहते थे। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छियासठ नंबर। छियासठ नंबर प्रश्न है कि वकालत की पढ़ाई के लिए गांधी जी कहाँ गए थे। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि वकालत की पढ़ाई के लिए गांधी जी कहाँ गए थे, तो ब्रिटेन गए थे, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सड़सठ नंबर। सड़सठ नंबर प्रश्न है कि उगते सूरज के देश किस देश को कहा जाता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि उगते सूरज के देश किस देश को कहा जाता है, तो जापान को कहा जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न साठ नंबर। साठ नंबर प्रश्न है कि निम्न में से हरफ का पर्यायवाची शब्द है। यहाँ पे आपको हरफ का दूसरा शब्द बताना है, तो हरफ का दूसरा नाम क्या होता है, तो अक्षर होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनहत्तर नंबर। उनहत्तर नंबर प्रश्न है कि बिरजू महाराज के पिताजी की मृत्यु किस कारण से हुई। यहाँ पे आपको बताना है कि बिरजू महाराज के पिताजी की मृत्यु किस कारण से हुई, तो लूह लगने से हुई, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्तर नंबर।
सत्तर नंबर प्रश्न है कि निर्मला कौन थी? यहाँ पे आपको बताना है कि निर्मला कौन थी, तो निर्मला लेखक की पत्नी थी। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है इकहत्तर नंबर। इकहत्तर नंबर प्रश्न है कि बाबूजी के साथ बिरजू महाराज की अंतिम प्रोग्राम कहाँ हुई थी? यहाँ पे आपको बताना है कि बाबूजी के साथ बिरजू महाराज की अंतिम प्रोग्राम कहाँ हुई थी, तो मैनपुरी में हुई थी। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बहत्तर नंबर। बहत्तर नंबर प्रश्न है कि घृणा शब्द का विलोम क्या होगा? यहाँ पे आपको बताना है कि घृणा शब्द का उल्टा क्या होगा, तो प्रेम होगा, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तिहत्तर नंबर। तिहत्तर नंबर प्रश्न है कि अभिनेता शब्द का स्त्रीलिंग होगा। यहाँ पे आपको बताना है कि अभिनेता शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा, तो अभिनेत्री होगा। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौहत्तर नंबर। चौहत्तर नंबर प्रश्न है कि बहादुर का स्वभाव कैसा था? यहाँ पे आपको बताना है कि बहादुर का स्वभाव कैसा था, तो जो बहादुर था ये कर्मठ और ईमानदार था। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पचहत्तर नंबर। पचहत्तर नंबर प्रश्न है कि ढहते विश्वास कहानी के मुख्य पात्र कौन है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि ढहते विश्वास कहानी के मुख्य पात्र कौन है, तो लक्ष्मी है। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छिहत्तर नंबर। छिहत्तर नंबर प्रश्न है कि माँ कहानी किस कहानीकारक ने लिखा है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि माँ कहानी किस कहानीकारक ने लिखा है, तो ईश्वर पेटलीकर जी ने लिखा है। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सतहत्तर नंबर। सतहत्तर नंबर प्रश्न है कि दूसरों की नकल करके लिखा गया साहित्य कैसा होता है? यहाँ पे आपको बताना है कि दूसरों की नकल करके लिखा गया साहित्य कैसा होता है, तो अधम होता है। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठहत्तर नंबर। अठहत्तर नंबर प्रश्न है कि मंगम्मा से कौन कर्ज मांग रहा था? यहाँ पे आपको बताना है कि मंगम्मा से कौन कर्ज मांग रहा था, तो रंगप्पा मांग रहा था। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनासी नंबर। उनासी नंबर प्रश्न है कि वृक्ष काटने से क्या बिगड़ता है? यहाँ पे आपको बताना है कि वृक्ष काटने से क्या बिगड़ता है, तो पर्यावरण बिगड़ता है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अस्सी नंबर।
अस्सी नंबर प्रश्न है कि किस देश में सबसे अधिक जातियां हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि किस देश में सबसे अधिक जातियां हैं, तो भारत में सबसे अधिक जातियां हैं। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इक्यासी नंबर। इक्यासी नंबर प्रश्न है कि दूर से कौन ललकारता है। यहाँ पे आपको बताना है कि दूर से कौन ललकारता है, तो दूर से वृक्ष ललकारता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बयासी नंबर। बयासी नंबर प्रश्न है कि कौन प्राचीनतम भाषा है। इसमें से आपको बताना है कि कौन प्राचीनतम भाषा है, तो जो संस्कृत है ये प्राचीनतम भाषा है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तिरासी नंबर। तिरासी नंबर प्रश्न है कि प्लेटो और कांट थे महान। यहाँ पे आपको बताना है कि प्लेटो और कांट थे महान, तो ये महान दार्शनिक थे। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौरासी नंबर। चौरासी नंबर प्रश्न है कि नखदर मनुष्य आज किस पर भरोसा कर रहा है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि नखदर मनुष्य आज किस पर भरोसा कर रहा है, तो एटम बम पर कर रहा है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पचासी नंबर। पचासी नंबर प्रश्न है कि जिसके शिखर पर चंद्र हो उसे क्या कहते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि जिसके शिखर पर चंद्र हो उसे क्या कहते हैं, तो उसे चंद्रशेखर कहते हैं। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छियासी नंबर। छियासी नंबर प्रश्न है कि वाणी कब विष के समान हो जाता है। यहाँ पे आपको बताना है कि वाणी कब विष के समान हो जाता है, तो राम नाम के बिना वाणी विष के समान हो जाता है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सतासी नंबर। सतासी नंबर प्रश्न है कि शंभू महाराज बिरजू महाराज के कौन थे। यहाँ पे आपको बताना है कि शंभू महाराज बिरजू महाराज के कौन थे, तो चाचा जी थे, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठासी नंबर। अट्ठासी नंबर प्रश्न है कि हर वर्ष आविन्यों में कब रंग समारोह होता था। यहाँ पे आपको बताना है कि हर वर्ष आविन्यों में कब रंग समारोह होता था, तो गर्मी में होता था। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न नवासी नंबर। नवासी नंबर प्रश्न है कि इन दिनों भारतीय बाजार में कौन सी वस्तुएं भरी पड़ी हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि इन दिनों भारतीय बाजार में कौन सी वस्तुएं भरी पड़ी हैं, तो विदेशी वस्तुएं भरी पड़ी हैं। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न नब्बे नंबर।
नब्बे नंबर प्रश्न है कि मेरे बिन तुम प्रभु किस भाषा से अनुदित है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि मेरे बिन तुम प्रभु किस भाषा से अनुदित है, तो ये जर्मनी भाषा से अनुदित है। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इक्यानवे नंबर। इक्यानवे नंबर प्रश्न है कि प्रेमधन अपना आदर्श किसे मानते हैं? यहाँ पे आपको बताना है कि प्रेमधन अपना आदर्श किसे मानते हैं, तो भारतेंदु हरिश्चंद्र को मानते हैं। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बानवे नंबर। बानवे नंबर प्रश्न है कि भारत माँ के श्रेष्ठ मुख का तुलना कवि ने किससे किया है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत माँ के श्रेष्ठ मुख का तुलना कवि ने किससे किया है, तो छाया युक्त चंद्र से किया है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तिरानवे नंबर। तिरानवे नंबर प्रश्न है कि मिट्टी की अबोध मूर्ति कौन है? यहाँ पे आपको बताना है कि मिट्टी की अबोध मूर्ति कौन है, तो जनता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौरानवे नंबर। चौरानवे नंबर प्रश्न है कि गरीब गरीब बस्तियों में क्या हुआ? यहाँ पे आपको बताना है कि गरीब बस्तियों में क्या हुआ, तो धमाके से देवी जागरण हुआ। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पंचानवे नंबर। पंचानवे नंबर प्रश्न है कि जो कुछ नहीं जानता उसे क्या कहते हैं? यहाँ पे आपको बताना है कि जो कुछ नहीं जानता उसे क्या कहते हैं, तो अज्ञ कहते हैं। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छियानवे नंबर। छियानवे नंबर प्रश्न है कि आंख लाल पीला करना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? यहाँ पे आपको बताना है कि आंख लाल पीला करना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा, तो गुस्सा होना होगा, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न संतानवे नंबर। संतानवे नंबर प्रश्न है कि मदन ने कासू के कितने दांत तोड़े, तो दो दांत तोड़े, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अंठानवे नंबर। अंठानवे नंबर प्रश्न है कि कवि ने माली मालिन किसे कहा है? यहाँ पे आपको बताना है कि कवि ने माली मालिन किसे कहा है, तो राधा कृष्णा को कहा है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न निन्यानवे नंबर। निन्यानवे नंबर प्रश्न है कि नौबत खाने में इबादत साहित्य की कौन सी विधा है? यहाँ पे आपको बताना है कि नौबत खाने में इबादत साहित्य की कौन सी विधा है, तो ये व्यक्ति चित्र है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अंतिम प्रश्न सौ नंबर। सौ नंबर प्रश्न है कि जो ईश्वर में विश्वास करता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे आस्तिक कहते हैं। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा।
और जो ईश्वर में विश्वास नहीं करता है उसे नास्तिक कहते हैं। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि जो ईश्वर में विश्वास करता है उसे आस्तिक कहते हैं। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। हिंदी के 100 ऑब्जेक्टिव प्रश्न बता चुके हैं और इस 100 ऑब्जेक्टिव प्रश्न में से बहुत सारे प्रश्न आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में आने वाले हैं। तो इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद ना हो तो प्लीज़ आप लोग उसे नोटबुक पे लिख के जरूर याद कर लीजिएगा। और ये रहा आपके लिए होमवर्क प्रश्न, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि पंडित बिरजू महाराज लखनऊ घराने के किस पीढ़ी के कलाकार थे। तो जो भी ऑप्शन आपको सही लगे वो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो को अभी तक आप लाइक नहीं किए तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.